साल 2019 राजनीतिक उठक पटक से भरा रहा। पहले महीने से लेकर आखिरी महीने तक देश में ऐसी राजनीतिक घटनाएँ घटी जिससे न केवल देश पर बल्कि दुनिया भर में असर डाला। भाजपा के लिए साल जितना ऐतिहासिक रहा, उतना ही कांग्रेस के लिए भी। साल 2019 पीएम नरेंद्र मोदी की विरोधियों की पछाड़ पूर्ण बहुमत से सत्ता में वापसी करना और इसके अपने कोर एजेंडों को लागू करना दुनिया भर में छाया। इसके अलावा कांग्रेस में प्रियंका गांधी की एंट्री हुई तो राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। आइए जानते हैं इस साल के बड़े राजनीतिक घटनाक्रम जो हमेशा महत्व रखेंगे। साल 2019 चुनावी साल रहा। इसमें लोकसभा चुनाव के अलावा कई राज्यों में विधानसभा चुनाव भी हुए। हालाँकि 2018 में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा को बड़ा झटका लगा था और तीनों ही राज्य गंवा दिए थे। ऐसे में भाजपा के लिए 2019 की शुरुआत भी अच्छी नहीं रही, लेकिन लोकसभा चुनाव में मोदी की वापसी ने विपक्ष को तगड़ा झटका दे दिया। तेईस मई को आए नतीजों ने पूरी दुनिया को चौंका दिया। मोदी का करिश्मा और अमित शाह की रणनीति से भाजपा ने अकेले के दम पर 300 का आंकड़ा पार कर लिया। इसके साथ पीएम मोदी एक ऐसी गैर कांग्रेस सरकार के प्रधानमंत्री बने जो लगातार दो बार बहुमत के साथ सत्ता में आए। हालाँकि सर्वे में भाजपा बहुमत के आंकड़े से दूर बताई जा रही थी, लेकिन नतीजे आए तो हर कोई हैरान रह गया। आज़ादी के बाद से जम्मू कश्मीर का मुद्दा सबसे ऊपर रहा, लेकिन साल 2019 में भाजपा ने इसे भी खत्म कर दिया। मोदी सरकार 2.0 ने अपने कार्यकाल से पहले ही लोकसभा सत्र में इस मुद्दे पर विजय पा ली। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 5 अगस्त 2019 को लोकसभा में प्रस्ताव लेकर आए, जिसमें जम्मू कश्मीर से 370 का हटना, राज्यों का बंटवारा और केंद्र शासित प्रदेश बनाने का प्रस्ताव था। हालाँकि इस बिल को लाने से पहले अमरनाथ यात्रा रोक दी गई थी। जम्मू कश्मीर में फोन इंटरनेट बंद कर दिया गया और राजनेताओं को हिरासत में ले लिया गया। घाटी में सुरक्षा बढ़ोतरी के साथ ही राजनीतिक हलचल बढ़ी। राज्यसभा में बहुमत न होने के बाद भी दोनों सदनों में इस बिल को आसानी से पास करवाया। 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर लद्दाख अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बन गए। लोकसभा चुनाव 2019 में भाजपा ने कई बड़े दाव चले। इनमें सबसे बड़ा दाव अमित शाह का चुनाव लड़ना था। भाजपा के अध्यक्ष और चाणक्य कहे जाने वाले शाह ने गुजरात की गांधीनगर सीट से चुनाव लड़ा। गौरतलब है कि इससे पहले इस सीट से पार्टी के लोह पुरुष लाल कृष्ण आडवाणी चुनाव लड़ते थे। अमित शाह ने लाखों वोटों से चुनाव जीता और गृह मंत्री बने। लोकसभा चुनाव 2019 में राहुल गांधी कांग्रेस की परंपरागत सीट अमेठी से चुनाव हार गए। कांग्रेस ने 2014 और 2019 का चुनाव राहुल गांधी को आगे रखकर लड़ा। इस बार ये हार और भी बुरी थी क्योंकि खुद अध्यक्ष रहते हुए राहुल गांधी अपनी पारंपरिक सीट अमेठी से चुनाव हार गए। भाजपा नेता स्मृति ईरानी ने उन्हें अमेठी में चुनाव हराया। इससे पहले 2014 के चुनाव में स्मृति वहाँ पर हार चुकी थी। हालाँकि साल 2019 कांग्रेस के लिए कुछ मायनों में ऐतिहासिक रहा। गांधी परिवार की एक और पीढ़ी की सदस्य यानी प्रियंका गांधी वाड्रा इस साल आधिकारिक रूप से राजनीति में शामिल हो गई। प्रियंका को लोकसभा चुनाव से पहले पूर्वी उत्तर प्रदेश की ज़िम्मेदारी दी गई थी। उन्होंने लगातार हर सीट पर जाकर प्रचार भी किया।
2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने राफेल विमान का सबसे बड़ा मुद्दा बनाया था। उस दौरान तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि राफेल विमान सौदे में गड़बड़ी हुई है और ये गड़बड़ी सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है। इस मुद्दे को लेकर राहुल ने जो चौकीदार चोर है का नारा लगाया, प्रधानमंत्री मोदी ने उसी को पलटते हुए मैं भी चौकीदार नारे को लॉन्च कर दिया, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए 2014 के चाय वाले कैंपेन जैसा लागू हुआ। ये विवाद सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी मोदी सरकार को राहत मिली और इस विमान की खरीदी प्रक्रिया को सही पाया गया। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के बाद राज्य की राजनीति का इतिहास बदल गया। भाजपा जनादेश पाकर भी सरकार नहीं बना पाई और जिस ठाकरे परिवार का कोई सदस्य कभी सरकार में नहीं था, वही परिवार आज राज्य की सत्ता पर राज कर रहा है। बीजेपी और शिवसेना का 25 साल का साथ इसी के साथ खत्म हो गया और अब तक कट्टर हिंदुत्व की राजनीति करने वाली शिवसेना कांग्रेस और एनसीपी जैसी सेकुलर पार्टी के साथ आकर खड़ी हुई है। इसी के साथ ही पहली बार ऐसा हुआ जब ठाकरे परिवार का कोई सदस्य मुख्यमंत्री बना हो। उद्धव ठाकरे ने गठबंधन सरकार की कमान संभाली और राज्य के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.